देखो, मैं तुम्हें ये नहीं बोलूँगा कि SCHOOL सबसे बेकार है, तुम्हें SCHOOL छोड़ देना चाहिए, बिल्कुल भी SCHOOL जाना बिल्कुल पैसों की बर्बादी है। मैं ये ज़रूर कहूँगा कि SCHOOL ने तुम्हारे दिमाग को बहुत ज़्यादा BRAIN वॉश किया है। एंड अगर तुम अभी SCHOOL से निकल भी गए हो ना, तब भी आई सजेस्ट कि तुम इस वीडियो को पूरा देखो, बिकॉज भाई जो SCHOOL ने BRAIN वॉशिंग की है तुम्हारे दिमाग की, वो एकदम से ठीक नहीं होगी। तुम्हें एटलीस्ट पता तो रहना चाहिए ना कि SCHOOL ने तुम्हारा दिमाग ख़राब कैसे किया, तुम्हारे बिलीव्स फक्ड अप कैसे किए हैं, ऐसे कौन से नेगेटिव बिलीव्स तुमको खिलाए हैं जिनको तुम आज तक बिलीव कर रहे हो। वो गंदे बिलीव्स SCHOOL ने तुम्हारे दिमाग में बैठा रखे हैं। एंड तुम्हें ये तो पता ही है, जैसे तुम्हारे बिलीव्स हैं वैसे बनोगे तुम। SCHOOL हमें लिटरली सिखाता है कि अपनी थिंकिंग को लिमिट कैसे करें। लाइक एक बार सोच के देखो ना, तुम SCHOOL जाते हो, क्या करते हो? You memorize and you just spit it out on a piece of paper. जो इन्फॉर्मेशन तुम सीखते हो उसका क्या करते हो तुम आगे जाके? लाइक अगर तुम कुछ करते हो देन ठीक है, मैं गलत हूँ, बट एक बार खुद सोच के देखो, जो इन्फॉर्मेशन मैं SCHOOL में लर्न कर रहा हूँ उसका मैं और क्या कर रहा हूँ? क्या मैं उसको बस घर पे आके प्रैक्टिस कर रहा हूँ एंड जब पेपर होता है तो वो इन्फॉर्मेशन जो मैंने रट्टा मार रखा है, जो मेमोराइज कर रखा है, उसको बस पेपर पे फेंक के आया हूँ, लिख के आया हूँ, उसके बाद उस सबको भूल जाता हूँ। Time to learn new information, क्योंकि न्यू इन्फॉर्मेशन का टेस्ट होना है परसों। यही हो रहा है ना मोस्टली। You are not thinking, तुम्हें बस जो दिया जा रहा है तुम बस वही करो। I give you an example. याद है जब SCHOOL में जाते थे हम एंड हम अपने ट्यूशन टीचर का फार्मूला यूज़ करते थे मैथ्स की क्लास में, तो मैथ्स वाला बोलता था कि नहीं नहीं ये फार्मूला गलत है, ऐसा मार्क्स नहीं मिलेंगे, <laughs> मेरा फार्मूला यूज़ करो, मेरा फार्मूला सही है, बुक का फार्मूला यूज़ करो। जो टीचर ने, जो ट्यूशन टीचर ने फार्मूला बताया वो, वो भी सही है, गलत नहीं है, आंसर दोनों से सेम आ रहा है, बट तरीका अलग है एंड अलग तरीके को वो एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे। Now I am not saying कि भाई तुम्हें अपने टीचर को कोई फ़क नहीं देना चाहिए, <laughs> ट्यूशन के टीचर के पास चले जाओ। देखो वो तो तुम पे, तो तुमको जो करना तुम करो, बट थिंग इज थिंकिंग को प्रमोट नहीं किया जाता SCHOOL में। जैसा बुक में लिखा हुआ है, जैसा एन सी ई आर टी में लिखा हुआ है, उसको रट्टा मार, उसको रट्टा नहीं मारेगा पेपर में मार्क्स नहीं मिलेंगे तेरे को, तू फेल हो जाएगा। बुकिश लैंग्वेज में लिख भाई, खुद से बना के क्यों लिख रहा है, किसने बोला लिखने को, जो बुक में लिखा है वही लिख। देखो अगर तुम कॉन्सेप्ट्स को अंडरस्टैंड करते हो ना, समझते हो, तब भाई वो दिमाग में रहता है। अगर तुम कॉन्सेप्ट को रट्टा मारते हो, मेमोराइज करते हो, भाई आज ना कल तुम उसको भूल जाओगे। एंड आई नो मोस्टली तुम्हारा यही एम होगा कि भाई इसको बस पेपर तक याद रखना है, उसके बाद I don't give a fuck about this, मैं पूरा भूल जाऊंगा, मैं बुक्स फेंक दूंगा। मोस्टली दिमाग में तो यही चलता है, लाइक मेरे दिमाग में तो यही चलता था, बिकॉज भाई मेरे को बिल्कुल मज़ा नहीं आता था SCHOOL में। I, I hated the information, क्योंकि मेरे को पता ही नहीं था बहन उसका मैं करूँगा क्या आगे, क्या करूँगा मैं भाई, Vasco da Gama, Vasco da Gama चले गया, मैं, मैं क्या करूँगा उसका। देखो भाई मैं कोई अनोखा स्टूडेंट नहीं हूँ, मेरी पढ़ाई में वाट लगती थी, बड़ी बुरी वाली वाट लगती थी मेरी। इतना तो मेरे को भी पता है कि भाई कॉन्सेप्ट्स को अंडरस्टैंड करना बेटर रहता है instead of memorizing it. Common fucking sense. अगर तुम SCHOOL के बाहर भी कुछ सीख रहे हो ना, रियल एजुकेशन ले रहे हो, तब भी भाई मेमोराइजेशन काम नहीं आएगी, अंडरस्टैंडिंग काम आएगी।
SCHOOL तुम्हें सिखाता है रट्टा मारना। लाइक मोस्टली मैं तो यही सीखा हूँ। टेस्ट के डर से मैं अंडरस्टैंड नहीं करता चीज़ें, मैं जल्दी जल्दी रट्टा मारता हूँ। मैं चाहता हूँ कि तुम उसको अपने दिमाग में रखो। लाइक ठीक है, अभी हम SCHOOL में हैं we can not do nothing about it अभी हम SCHOOL नहीं छोड़ सकते, वरना घर वाले वाट लगा देंगे हमारी। बकचोदी मत करना टेस्ट के एंड टाइम में मत पढ़ना बैठ जाना। Like this is I am talking bro to bro भाई अंडरस्टैंड कर लिया कर कॉन्सेप्ट को इंस्टेड ऑफ़ मेमोराइजिंग it क्योंकि तुम जब जितना तुम मेमोराइज करोगे उतनी तुम्हारी वाट लगेगी। If your goal is to just pass होना है तो ठीक है भाई रट्टाफिकेशन इज़ ठीक है, काम दिलवा देगी। But if you want to get out of school with like decent grades decent marks understanding काम आएगी, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा काम आएगी अंडरस्टैंडिंग क्योंकि तुम किसी भी कॉन्सेप्ट को अच्छी तरह अंडरस्टैंड करते हो थरली अंडरस्टैंड करते हो, वो वो चीज़ तुम्हारे दिमाग में रहेगी। मीन वाइल रट्टा वाली चीज़ आज रखोगे याद, कल रखोगे याद, परसों भूल जाओगे। अगर तुम्हें रट्टा रखना ही है तो भाई अपने आप को कॉन्स्टेंट एक्सपोजर दो। रोज़ उठो, सुबह पढ़ो। हर रोज़ करना पड़ेगा पाँच दिन के लिए। तब जाके भाई वो तुम्हारे दिमाग में बैठेगा। ये तो थोड़ा साइड ट्रैक हो गया back to back to rant बहुत लोग एजुकेशन से नफरत करते हैं जस्ट because of school क्योंकि उनको SCHOOL की इन्फॉर्मेशन एंड पूरा SCHOOL सिस्टम ही पसंद नहीं आता। वो लोग एजुकेशन से नफरत करने लग जाते हैं। भाई देखो एजुकेशन से ना नफरत नहीं करनी चाहिए। अगर तुम नफरत कर रहे हो, तुम कर रहे हो एजुकेशन सिस्टम से नफरत। एजुकेशन हद से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एजुकेशन तुम्हें नहीं छोड़नी चाहिए। अब सारी एजुकेशन तुम SCHOOL में नहीं उठा लोगे कॉलेज में नहीं उठा लोगे। कॉलेज और SCHOOL के बाहर निकलते हो, तब कौन सी एजुकेशन तुम कंज्यूम कर रहे हो? क्या तुम बुक्स रीड कर रहे हो? क्या तुम पॉडकास्ट देख रहे हो? क्या तुम वैसे भी कुछ नया सीख रहे हो? या तुम अपने काम के बारे में नई चीज़ें सीख रहे हो? या तुमने बस अपने को लिमिट कर दिया, अपने दिमाग के दरवाजे बंद कर दिए हैं? एंड जो इन्फॉर्मेशन तुम्हें SCHOOL में सिखाई गई है कॉलेज में सिखाई गई है, तुम उस पर ही बस रहे हो अभी। लाइक ठीक है, मैं यही नहीं कह रहा कि भाई बिल्कुल यूज यूजलेस है। होगी यूज़फुल तुम्हारे लिए यूज़फुल होगी। बट क्या सिर्फ़ वही एजुकेशन है? उसके बाहर कोई एजुकेशन नहीं है। बहुत लोगों जब SCHOOL खत्म होना तब बताऊँ क्या बोलते हैं, भाई मैं तो अब पढ़ूँगा ही नहीं। अब तो भाई पढ़ना बिल्कुल बंद कर दिया मैंने, अब तो भाई मस्त चिल मारूँगा भाई बिल्कुल। वो पढ़ना बताऊँ किसको बोल रहे हैं? SCHOOL की बुक्स को, कॉलेज की बुक्स को। भाई पढ़ना is a good thing, consuming information is a good thing, it is not a bad thing. क्योंकि उनको SCHOOL की इन्फॉर्मेशन से नफरत है। लाइक ठीक है भाई, नफरत की होगी because school stress देता है, क्योंकि SCHOOL की इन्फॉर्मेशन पता नहीं आता क्या करेंगे इसका फ्यूचर में। That's why you hate it ना। You hate education system, तुम एजुकेशन को हेट नहीं करते। Education is a beautiful thing. तुम नई चीज़ें सीखोगे, नई चीज़ें अप्लाई करोगे लाइफ में, तुम्हें भाई मज़ा आएगा। जब प्रैक्टिकल चीज़ें तुम सीखोगे ना एंड प्रैक्टिकल चीज़ें तुम करोगे, you love education. तो SCHOOL की इन्फॉर्मेशन तो तुम करो, अब इसको छोड़ना मत, SCHOOL में छोड़ देना। साथ साथ में रियल एजुकेशन भी लो, बुक्स पढ़ो about the topics that you like, ऐसे टॉपिक्स तुम्हारे बुक पढ़ो। कोई लल्लू पल्लू आदमी नहीं बनना जिसको सिर्फ सारे फॉर्मूले आते हैं, सारी डेट्स आती हैं, सबके नाम पता है भाई। हाँ भाई फॉर्मूले पूछ लो तो मेरे को सारे सब आते हैं, ट्रिग्नोमेट्री के सारे फॉर्मूले आते हैं मेरे को। हाँ ठीक है, उसके बाद और क्या आता है?
आ, भाई ईयर्स पूछ ले। सब पता है कितने साल में क्या हुआ था, सब पता है मेरे को। डेट सारी याद है मेरे को। क्या फ़ायदा? पढ़ना getting real education is also important सिर्फ़ SCHOOL की इंफॉर्मेशन कंज्यूम करने से I don't I don't think कि तुम आगे बढ़ सकते हो ज़्यादा। Correct me if I'm wrong but I also think कि रियल एजुकेशन is important असली एजुकेशन जो तुम SCHOOL से बाहर लेते हो। SCHOOL में तुम तो लल्लू पल्लू आदमी बन जाओगे भाई। टीचर्स पेट बन जाओगे। पॉडकास्ट देखो, अच्छी बुक्स पढ़ो learn from the people around you अपनी ईगो कम करके दूसरे लोगों की बात भी सुनो, दूसरे लोगों के ओपिनियन सुनो। तब जाके तुम्हारा माइंडसेट डेवलप होगा ना, तब जाके तुम्हारा पर्सपेक्टिव बड़ा होगा। SCHOOL तुम्हारा पर्सपेक्टिव लिमिट करता है बहुत ज़्यादा। यह है इन्फॉर्मेशन इसको रट्टा मार एंड इसको पेपर पे लिख के आ जा। बुकिश लैंग्वेज चाहिए मेरे को बिल्कुल। मेरा ये रैंट करने का बस एक ही पॉइंट है कि भाई एजुकेशन कभी मत छोड़ना। SCHOOL की एजुकेशन से अगर तुम नफरत करते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तुम नफरत करते हो एजुकेशन सिस्टम से। एजुकेशन से नहीं education is a good thing school के बाद कॉलेज के बाद एजुकेशन को बिल्कुल निगलेक्ट मत करना। अगर तुम्हें कुछ चीज़ लग रही है, अच्छी लग रही है परचेज it अगर तुम्हें कुछ लग रहा है कि कोर्स फिटनेस कोर्स अच्छा लग रहा है तुम्हें परचेज it अगर तुम्हें अच्छा लग रहा है, अगर तुम उस बंदे को ट्रस्ट करते हो, अगर तुम्हें कोई नई चीज़ सीखने को मिल रही है do it invest in yourself असली एजुकेशन लेना मतलब अपने आप में इन्वेस्टिंग करना। अभी तुम्हें लग रहा होगा कि भाई SCHOOL के बाद मैं बिल्कुल नहीं पढ़ूँगा trust me that is a wrong mindset student से मेरा मतलब SCHOOL का स्टूडेंट नहीं, वैसे life student life long student is a person who is always willing to learn चाहे कुछ भी हो जाए, वो बंदा नई चीज़ें सीख रहा है। चाहे वो जितना भी बूढ़ा हो जाए, चाहे वो जितना भी यंग है he is always willing to learn उस पर इतनी बड़ी ईगो नहीं है कि भाई मेरे को कोई नहीं सिखा सकता, मेरे को सब पता है। तू गलत है, मैं सही हूँ। तेरा पर्सपेक्टिव गलत है, मेरा पर्सपेक्टिव सही है। मेरे पे बहुत बुरी आदतें थी। मैंने उसके लिए बुक पढ़ी एटॉमिक हैबिट्स मैंने उससे प्रोग्रेस बनाया, उस बुक में जो चीज़ें लिखी हुई थी, मैंने वो करी, तब जाके मेरे को प्रोग्रेस मिला। ऐसे ही तुम भी सीख सकते हो, ऐसे तुम भी कर सकते हो। रियल प्रोग्रेस देख सकते हो। एक और चीज़, SCHOOL तुम्हें फोर्स करता है ऐसे लोगों के साथ रहने के लिए जिनमें तुम्हें कोई इंटरेस्ट नहीं है, जो लोग तुम्हें फुद्दू बना रहे हैं। एक और तो सुना ही होगा you are the average of the five people you spend time with and तुम SCHOOL में कैसे लोगों के साथ टाइम स्पेंड करते हो? एक बंदे को एडिक्शन लग रखे हैं, एक बंदा वीडियो गेम्स खेलते रहता है, एक बंदा जैसे SCHOOL से निकलता है उसके हाथ में वेप आ जाता है, सोलह सत्रह की उम्र में भैंसो सुट्टे मार रहे हैं, घर जाके गेमें खेल रहे हैं। You know ना people in your school are just fucking stupid brain dead motherfuckers जिनको खुद रियलाइज़ नहीं होता वो कहाँ जा रहे हैं। वो बस जी रहे हैं, वो बस एग्जिस्ट कर रहे हैं कि हाँ भाई हो रहा है मेरे साथ। भाई जिम भी नहीं जाते, like they they just go to gym. तुमको ही पता है, तुम्हारा वो दोस्त है जो जिम जाता है, बस फालतू के लिए जाता है, शो ऑफ करने जाता है, फोटो खींचने आता है, एंड फिर पाँच दिन फिर छुट्टी मारता है, फिर बोलता है भाई मेरी बॉडी क्यों नहीं बन रही, मैं तो जिम भी जाता हूँ, जिम जाना फालतू चीज़ है, कुछ नहीं होता भाई जिम से, जिम से कुछ होएगा ही नहीं।
हाँ ठीक है, नहीं होगा, छोड़ देना फिर। जा क्यों रहा है तू? तुम्हें पता है भाई, ये लोग हाई क्वालिटी नहीं है। अगर इनके साथ मैं ज़्यादा टाइम स्पेंड करूँगा, मैं इनके जैसा बन जाऊँगा। एंड डेफिनेटली तुम इनके जैसे बन जाओगे। अगर तुम पाँच फुद्दू जैसे लोगों के साथ टाइम स्पेंड कर रहे हो ना bro you will be the six फुद्दू। No fucking doubt in that तुम्हें लगता हो कि ये तो मजाक, हँसी मजाक हो रहा है बट नहीं डीप डाउन you know ये लोग बुली करते हैं मेरे को, फालतू बोलते हैं डिसरिस्पेक्ट करते हैं मेरी। एंड देखो भाई, जब बुलिंग की बात आती है ना then you have to take matters in your own hand teacher को बताने मत लग जाना कि वो ये मेरे को बुली कर रहा है। एक दो बार ट्राई करो, कुछ नहीं हुआ। होने नहीं वाला, मेरे को पता कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि भाई मैं बुली हो चुका हूँ, मैंने बुली भी कर रखा है। एंड दोनों बार कुछ नहीं हुआ। जब मैं बुली करता था, वो बच्चे टीचर को बताते थे, मैं तो नहीं रुकता था। तो जब मैं बुली हुआ, मैं टीचर को बताने गया ज़ीरो फक्स फक्स ही नहीं दिए। मैं बुली होते रहा। जब तक मैंने मैटर्स अपने हाथ में नहीं लिया ना, तब तक बुली होते रहा। बंदे को सीधा बोलो, अगली बार तूने मेरे को फालतू बोला, मैंने तेरे कुसंड मारना है। अभी हाथ पैर चलाना नहीं आता, मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो डाल दूँगा सेल्फ डिफेंस की, उसको देख लेना एक बार। असली भाई अपने गंदे फ्रेंड सर्कल को छोड़ो। लाइक अगर तुम्हें लगता है ना कि भाई ये लोग मेरे कोई काम नहीं आने वाले, ये लोग मेरे को बस बैड हैबिट्स करवाए जा रहे हैं, मेरे से कुछ ढंग का हो नहीं रहा है, तो जितना मैं उनके साथ टाइम स्पेंड करूँगा उतनी मेरी वाट लग रही है, इससे बेटर होगा इनको छोड़ूँ मैं। अब तुम्हारे दिमाग में चल रहा होगा, तुम्हारे दिमाग में ये छोटी सी गंदी सी आवाज़ बोल रही है कि भाई इनको मत छोड़, क्योंकि यही तुम्हारे दोस्त हैं। पर खुद सोच के देखो, मेरी बात ना मानो, क्या ये लोग मेरे को एक्चुअल में वैल्यू प्रोवाइड कर रहे हैं? क्या ये लोग मेरा फ़ायदा कर रहे हैं या मेरा नुकसान हो रहा है उल्टा? स्वयं विचार कीजिए। अगर तुम्हें इस वीडियो से वैल्यू मिली है then I am sure कि तुम्हें प्राइवेट कम्युनिटी ज्वाइन करने से हद से ज़्यादा वैल्यू मिलेगी, बिकॉज मैंने अभी तुमको बताया है you are the average of the five people you spend time with. अब मान के देखो, तुम पांच ऐसे बंदों के साथ टाइम स्पेंड कर रहे हो जो हद से ज़्यादा इंप्रूवमेंट कर रहे हैं, जो बस इंप्रूवमेंट ही करे आ रहे हैं, they are levelling up, constantly levelling up, and you are hanging around with them. Bro तुम पे और कोई चॉइस ही नहीं होगी, you will just improve, automatically you will improve, क्योंकि तुम्हारी सराउंडिंग, तुम्हारा ग्रुप ऐसा होगा जो हमेशा इंप्रूव कर रहा है, जो तुमको इनकरेज कर रहा है इंप्रूव करने के लिए। जब तुम कोई बैड हैबिट करते हो, जब तुम कोई बकचोदी करते हो, वो तुम्हें लिटरली बोलते हैं कि तू पागल वागल है क्या, तुम्हें गाइड करते हैं, लाइक तुम पे हंसते नहीं हैं। You can share everything with them. That is such powerful ना, वो चीज़ बहुत ज़्यादा पावरफुल है। एंड रिसेंटली मैंने अभी कम्युनिटी में अपना रूथलेस प्रोडक्टिविटी कोर्स निकाला है, उसको देखो, उसमें मैंने लिटरली बता रखा है कि तुम प्रोक्रेस्टिनेशन को लिटरली हटा कैसे सकते हो एंड अपना फोकस लेजर शार्प कैसे कर सकते हो। लाइक तुमने अगर वो कोर्स देख लिया, तुम्हें और कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है ना रिगार्डिंग प्रोडक्टिविटी, उसमें डाल दिया है एंड अभी भी डालते जा रहा हूँ क्योंकि कोर्स कंप्लीट नहीं हुआ है। कोर्स में हमेशा वीडियोस आती हैं, क्योंकि अभी मेरा कोर्स कंप्लीट नहीं हुआ है, कोर्स में मैं वीडियोस डालते आता हूँ हर हफ्ते। Click the first link in the description to join the private community and get the Ruthless Productivity course. I hope to see you there. That's it for now. Thank you for watching. Take care and take action.